नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। बहुत ही कम शब्दों में और सरल तरीके से आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक बताने जा रहा हूं। ज्यादातर सभी लोग इसके बारे में जानना चाहेंगे। सही रत्नों का चुनाव कैसे करें, मतलब किस रत्न के साथ आप कौन सा रत्न पहन सकते हैं और किस रत्न के साथ कौन सा रत्न ना पहने। वो अगर भूल आपने कर दी तो दोनों में से कोई भी रत्न आपको फल नहीं देगा, वरन इसके नेगेटिव ही इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। एक कुंडली भी लेके आया हूं ताकि आपको और आसानी से समझ में आ जाए। तो देखिए, यहां पे मैंने तीन श्रेणी बनाई है, ये बहुत ही आसान तरीके से आप समझ सकते हैं और बहुत इजी तरह से। सबसे पहले आपको समझना है, मंगल, सूर्य, चंद्र और गुरु, ये चार ग्रह आपस में मित्र हैं। इनके रत्न आपस में आप पहन सकते हैं। तो मंगल का रत्न होता है मूंगा, जिसे आप अनामिका उंगली में पहनते हैं। सूर्य का रत्न होता है मानिक, जिसे आप अनामिका में पहनते हैं, गोल्ड में पहन सकते हैं, कॉपर में पहन सकते हैं। चंद्र का रत्न होता है मोती, जिसे आप कनिष्ठा लिटिल फिंगर में पहनते हैं। गुरु का रत्न होता है पुखराज, जिसे आप तर्जनी यानी इंडेक्स उंगली में पहनते हैं। इन सभी रत्नों को आप एक दूसरे के साथ पहन सकते हैं। हालांकि किसका पहनेंगे मैं अलग अलग समझा रखा है कि किस रत्न की कंडीशन क्या होती है। यहां पे मैं आपको सिंपल तरीके से यह बताना चाह रहा हूं कि किस रत्न के साथ कौन सा आप रत्न पहन सकते हैं, क्योंकि ज्यादातर लोग इसमें गलती कर देते हैं। अगर आपने गलत रत्न के साथ गलत रत्न धारण कर लिया, मतलब दो रत्न ऐसे धारण कर लिए जो कि आपस में शत्रु हैं, तो आपको बहुत दिक्कत आ जाएगी। अब बुध, शुक्र, शनि, राहु, केतु, ये आपस में मित्रता मानते हैं। तो बुध, बुध का रत्न होता है पन्ना, शुक्र का रत्न होता है ओपल और हीरा, इनमें से कोई एक। शनि का रत्न होता है नीलम, राहु का रत्न होता है गोमेद और केतु का रत्न होता है, केतु का रत्न होता है लहसुनिया। पन्ना आप सबसे लिटिल फिंगर कनिष्ठा में पहन सकते हैं, जिसमें मोती भी धारण करते हैं, ये वही उंगली है। शुक्र यानी ओपल उंगली में सिल्वर में धारण कर सकते हैं, इसको भी इंडेक्स उंगली में धारण, इसको इंडेक्स उंगली में धारण करना है। शनि का नीलम मध्यम का उंगली, मध्यम का उंगली और सिल्वर में। राहु का गोमेद सिल्वर और मध्यम का उंगली। इसी प्रकार केतु का लहसुनिया भी इंडेक्स या मध्यम का उंगली सिल्वर में आप धारण कर सकते हैं। गले में भी धारण कर सकते हैं लॉकेट बना के। अब मैं श्रेणी तीन तीसरी लेके आया हूं। एक श्रेणी ऐसी बनती है, कुछ कुछ कंडीशन ऐसी बनती है जिसमें पन्ने के साथ पुखराज या मानिक धारण कर सकते हैं। वो कुछ लगन ऐसी बनती है, वो कुछ कंडीशंस अलग बनती है।
अब अगर आप देखोगे कि कोई एक लगन भी अगर आप देखोगे तो लगन ही अपना आप बता देती है कि जैसे ये एक लिखा है तो मेष लगन की कुंडली है, तो स्वामी हुए मंगल, तो मंगल अपने सभी दोस्तों को, जो दोस्त ग्रह हैं, मित्र ग्रह हैं, उनको एक अच्छा ही भाव देते हैं। आप सब लोग जानते हैं केंद्र और त्रिकोण ये भाव अच्छे हैं, तो आप खुद ही समझ सकते हैं कुंडली के हिसाब से भी अगर आप दिमाग लगाओगे। देखिए एक लिखा है तो ये एक और आठ ये दोनों मंगल की राशि है। अब लग्नेश मंगल हुए तो ये तो कुंडली के अंदर कारक है, तो munga ratna पहन सकते हैं। तो अगर मंगल की कुंडली है, लग्नेश मंगल है, तो आप समझ लीजिए इस कुंडली के मालिक मंगल है, तो वो बाकी इन सभी ग्रहों को भी अच्छा ही इन, इन अच्छा ही भाव देंगे। अब कैसे देखिए, सूर्य, सूर्य को त्रिकोण का भाव मिला है पांचवा, उनकी सूर्य की सिंह राशि होती है तो ये सूर्य की राशि है, तो पांचवा त्रिकोण का सर्वश्रेष्ठ घर। इसी प्रकार चंद्रमा को चौथा, तमाम सुख दर्शाता है चौथा भाव, तो चंद्रमा को भी अच्छा भाव। अब आप गुरु को देखिए तो गुरु को मिला नवम भाव, भाग्य भाव। तो आप कुंडली के माध्यम से भी समझ सकते हैं कि जो कारक ग्रह होंगे किसी लगन के अंदर, बाकी के ग्रह भी अच्छे ही होंगे, जो मित्र ग्रह होंगे उनको भी भाव अच्छे ही मिले, मिलेंगे। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि किस लगन में कौन सा ग्रह कारक है और किन ग्रहों के रत्न आप धारण कर सकते हैं। तो ये आप रत्नों का चुनाव कर सकते हैं। कोई भी लगन ले लीजिए, एग्जाम्पल अगर कोई जैसे बुध जिसमें लग्नेश बनते हैं तीन और तीन और छह, यानी मिथुन या कन्या लगन की कुंडली है, तो आप उसमें देखोगे कि शनि और शुक्र और बुध ये तीनों को अच्छे भाव मिलेंगे। हालांकि राहु केतु का खुद का कोई प्लेनेट नहीं होता, बट ये आपस में बुध शुक्र और शनि के साथ कंफर्टेबल रहते हैं, मित्रता मानते हैं। यानी अगर लगन है तीन और छह मिथुन या कन्या लगन है, शुक्र और तुला लगन है, शनि की दस और ग्यारह मकर और मकर और कुंभ लगन है, तो इन लगनों के अंदर राहु केतु के रत्न धारण किए जा सकते हैं अगर इनका प्लेसमेंट अच्छा है। तो दोस्तों मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।